आप जब भी किसी पेशेंट को कैंवर लगाते हैं तो आपको पहले ये इंस्योर करना है कि आप लोग गलब्स पहने और टर्न्यूकेट बांधें या किसी दूसरे साथी की मज़से उसको हाथ पकड़ने के लिए बोलें उसके बाद आप पेशेंट की वेन को फील करें और थोड़ा पेशेंट की स्किन को टेप भी करें ताकि आपको वेन थोड़ा केलिरली दिखाई देने लगे या पेशेंट को आप बोलें कि आप अपने मुठी दो तीन बार चलाएए ताकि ऐसा करने से उसकी वेन जो नीचे क के एंगल पर प्रिक कीजिए और केनुला को इंसर्ट कर दीजिए यह चीजें आप experience से सीख सकते हैं दीरे दीरे आएंगी आपको अब फिर आपको backflow भी चेक करना है देखिए अब इसमें backflow आएगा तब आपको stopper लगाना है इसके बाद देन आपको इसे एनस से फ्लस भी करना है एनस से फ्लस करनी से क्या होता है कि आपका blood जो है इसके अंदर clot नहीं होगा और केनुला चलता रहेगा है इसके बाद आप proper तरीके से अपना का उनस से एनस से क्याँ है